तो हेलो एंड वेलकम दोस्तों, आप देख रहे हैं Android junction यूट्यूब चैनल और मेरा नाम है रूपेश। दोस्तों आइए चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। क्या दोस्तों आपका डेबिट कार्ड या atmcard expire हो गया था और आपकी UPI चलना बंद हो गई थी या नहीं बंद हुई थी, आपका नया वाला atmcard आ गया है तो आपको क्या करना चाहिए? यदि पुराने वाले ही एटीएम से आपकी UPI चल रही है तो आपको नया वाला atmcard link कर देना चाहिए, क्योंकि बीच में मतलब atmcard expire होने के बाद चार पाँच महीने तक मोहलत देता है कि आप बैंक की आप UPI यूज़ कर सकते हैं, लेकिन एक बैंक फ्रीज कर देता है और फ्रीज करता है तो आपको पता भी नहीं चलेगा। आप पेमेंट करेंगे तो कहीं पेमेंट नहीं जाएगा या पेमेंट एक्सिस्ट करके लिखता है, इस तरह से प्रॉब्लम आती है और वहाँ पे नहीं बताएगा कि आपका कार्ड expire हुआ है, ठीक है। तो आप कैसे अपना नया वाला कार्ड को ऐड करेंगे, आइए मैं आपको इसी के बारे में बताने वाला हूँ कि आपका नया atmcard आ गया है तो उसको कैसे ऐड करेंगे, क्योंकि पुराना वाला तो ऑलरेडी ऐड रहता है, तो उसको कैसे रिमूव करेंगे, कैसे नया वाला ऐड करेंगे, इसी के बारे में हम लोग इस वीडियो के माध्यम से सीखने वाले हैं। तो वीडियो अच्छी लग जाएगी तो सपोर्ट भी करिएगा, वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब, क्योंकि रोजाना हम आपके लिए अच्छी अच्छी वीडियो लेकर आया करते हैं। तो साइड में हम लगाएंगे स्क्रीन रिकॉर्डर और आपको अच्छे से सारा कुछ दिखाने वाला हूँ कैसे कैसे क्या करना है, और मैं PhonePe एप्लीकेशन की मदद से आपको बताने वाला हूँ। तो यदि आप PhonePe यूजर ना हो तो एक मिनट के लिए आप PhonePe इंस्टॉल कर लीजिएगा, और ना ही करें तो आप सेम प्रक्रिया google pay में भी होगी, हर चीज़ में वही होगी, लेकिन मैं PhonePe की मदद से आपको लाइव दिखाने वाला हूँ। तो चलिए इस वीडियो में आगे बढ़ चलते हैं। दोस्तों मैंने साइड में स्क्रीन रिकॉर्डर लगा दिया, जैसा कि आप देख पा रहे होंगे। आपकी जो भी ऐप हो, और मैं सजेस्ट करूंगा कि यहाँ पे PhonePe की मदद से यदि आप करेंगे थोड़ा आसानी होगी, क्योंकि मैं प्रैक्टिकली उसी की मदद से बताने वाला हूँ। और यदि आप google pay वगैरह पे करेंगे तो उसमें भी सेम ऑप्शन है। तो आज आपको बताता हूँ कैसे करना चाहेंगे। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे अपनी PhonePe एप्लीकेशन को कर लेता हूँ ओपन, जैसा कि आप लोग देख पा रहे हैं, ठीक है। और सबसे पहले हमें क्या करना होगा, जैसे जैसे मैं कह रहा हूँ वैसे वैसे आपको करना होगा। तो यहाँ पर जब हम अपने प्रोफाइल पे, कोने पे हमारी प्रोफाइल होती है, यहाँ पर हम क्लिक करते हैं तो हमारा जो बैंक अकाउंट लिंक्ड है ना, यहाँ पे दिखा रहा है, जैसा कि आप देख पा रहे हैं, ठीक है। तो हमें क्या करना होगा, हम जैसे ही बैंक अकाउंट पे अपने क्लिक करेंगे तो बहुत सारे ऑप्शन यहाँ पर आ जाएंगे, जैसा कि आप देख पा रहे हैं, ठीक है। और नीचे एक ऑप्शन है अनलिंक बैंक अकाउंट का, तो हम अनलिंक बैंक अकाउंट पे क्लिक करके अनलिंक इसे कर देंगे, ठीक है। तो हमारा अनलिंक हो जाएगा हमारे PhonePe UPI से या google pay UPI से। पहले अपने बैंक अकाउंट को अनलिंक कर देना है, ठीक है। अभी बता रहा हूँ, फिर अनलिंक करने के बाद आप किस कैसे इसको ऐड करेंगे, टोटली फार्मूला आपको बताने वाला हूँ, ठीक है। अब अनलिंक के बाद यहाँ पर एक ऑप्शन आ जाएगा ऐड बैंक अकाउंट का, तो हम ऐड बैंक अकाउंट पे क्लिक कर देंगे और यहाँ पे सर्च बार में हम सर्च कर लेंगे जो हमारा बैंक होगा। तो मेरा यूको बैंक है, तो मैं यूको बैंक लिख के यहाँ से सर्च कर लिया। अब यहाँ पे देखिए कन्वर्टिंग हो रहा है, कनेक्टिंग हो रहा है और हमारा जो बैंक अकाउंट है यहाँ पे लिंक्ड कर दिया जाएगा, जैसा कि आप देख पा रहे हैं, ठीक है। अब यहाँ पर एक ऑप्शन आएगा UPI pin exit for this account, तो मैं यहाँ पे रीसेट पिन का जो ऑप्शन आ रहा है, मैं रीसेट पिन पे ही क्लिक करूँगा। देखिए यहाँ पे रीसेट पिन आ रहा है ना, इसी पे हम क्लिक कर देंगे। जैसे क्लिक करेंगे तो अब इस बार देखिए हमें क्या करना है, जो नया वाला हमारा कार्ड आया है उस कार्ड के आखिरी का छः अंक और यहाँ पे उसका एक्सपायरी मंथ और ईयर्स हमें यहाँ पर देना होगा, ठीक है। तो आइए मैं दोनों फिल कर लेता हूँ, फिर आगे की तरफ चलता हूँ, ठीक है।
मैंने यहाँ से फिल कर लिया। फिल करने के बाद प्रोसेस के बटन पे क्लिक करेंगे और यहाँ से बैंक से ओटीपी आएगी, वन टाइम पासवर्ड, जो ऑटोमेटिक फिल हो सकती है। या तो दोस्तों आप मैनुअली भी इसे फिल कर सकते हैं। तो देखिए हमारा ओटीपी आ चुकी है और फिल नहीं हुई है, मैं यहाँ से फिल कर लेता हूँ, ठीक है। तो मैं यहाँ से अपनी ओटीपी डाला और यहाँ से राइट कर दिया। हो सकता है आपको ब्लैक दिख रहा हो, लेकिन ओटीपी आई है यहाँ पर, ठीक है। अब हमें अपने atmcard का पिन देना होगा, जो atmcard का आपने पिन बना रखा है, आपने पिन तो बना ही लिया होगा क्योंकि atmcard आपका आ चुका है। तो मैं यहाँ से अपना पिन डाल दिया। पिन डालने के बाद यहाँ से हम राइट कर देंगे, ठीक है। जैसे हम राइट करेंगे तो दोबारा से हमें क्या करना है, UPI पिन अपना बना लेना है, जो जिसे आप ट्रांजेक्शन करना चाहेंगे। जैसे UPI पिन होता है ना, जो पासवर्ड डाल के आप ट्रांजेक्शन करते हैं, कहीं पैसे ट्रांसफ़र करते हैं, वो वाली पिन आपको बना लेना है। तो मैंने बना दिया, राइट किया। अब confirm four digit UPI pin है, तो दोबारा से आपको यहाँ पर कंफर्म कर देना है, वही पिन सेम डाल के राइट कर देना है। जैसे आप राइट करेंगे यहाँ पे थोड़ा सा वेट करना है और सक्सेसफुली सेट हो गई। अब डन कर देना है। अब आप अपने खाते का बैलेंस वगैरह जो भी चेक वगैरह करना है तो आसानी से आप बहुत आसानी से चेक कर सकते हैं अपना UPI पिन वगैरह देकर, ठीक है। तो दोस्तों मैं उम्मीद करूंगा वीडियो आपको बहुत अच्छी लगी होगी। वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगी हो तो सपोर्ट करिएगा वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब। मिलते हैं किसी और नए वीडियो में नए अपडेट के साथ, तब तक के लिए दोस्तों आप लोग अपना ख्याल रखिएगा। बाय बाय दोस्तों।